फिर से कोई दयानंद जैसा ऋषि दिखा दे। ऐसे हो लाल पैदा, खेले जो गोलियों से, भूमि को तृप्त कर दे श्रद्धा की झोलियों से। गूंजे ये देश मेरा शेरों की बोलियों से, बिस्मिल गुरु भगत सिंह वीरों की टोलियों से, वीरों की टोलियों से।
दोस्तों, कभी मिट्टी के हांडी के उबले हुए दूध को यदि आप पी के देखें तो आपको पता चलेगा दूध कैसा होता है। क्योंकि मिट्टी जो है ना सर्वश्रेष्ठ है, हमारा शरीर मिट्टी से बना हुआ है और इस मिट्टी के अंदर इतने प्रकार के गुण हैं, इतने प्रकार के तत्व हैं जो कि आपको लाभ देते हैं। मिट्टी की हांडी में इस प्रकार से आप दूध को उबालिए। जैसे कि आप देख रहे हैं मिट्टी की हांडी है, इसमें मैंने दूध डाला हुआ है, लगभग इसमें तीन गिलास के आसपास दूध है। और जो आप ये देख रहे हैं जो सामने है, ये आपका छुआरे हैं, तो ये वाले छुआरे आप ले आना और चार से पाँच छुआरे लेना, उनको दो फाड़ करना और इसके अंदर से बीज निकाल लेना, गर्म पानी में इसको साफ़ कर लेना छुआरों को, फिर इसको रख लेना। इसी प्रकार ये थोड़ी सी आपकी अदरक है और ये कच्ची हल्दी है। तो जो ये कच्ची हल्दी है इसको भी ऐसी थोड़ी मात्रा में लेना है, कूट लेना है और ऐसी अदरक को भी इनको इसमें दूध में आपको जो है वैसे डाल देना है। अब ये इसमें उबलेगा, पहले शुरू में थोड़ी सी गैस की आंच तेज़ रखना आप। जब तेज़ रखें तो जब ये गर्म हो जाए ना दूध, फिर मंदा कर देना, फिर इसको मंदी मंदी आंच पर 10 मिनट तक उबालना। जब इसमें लगभग तीन गिलास हमने डाला, दो गिलास दूध रह जाएगा आपका, तब इसको आप जो है अदरक और कच्ची हल्दी को अलग निकाल देना, छुआरे अपने खा लेना और ऊपर से दूध आप पी लेना। थोड़ा मीठा में आप मिलाना चाहो तो धागे वाली मिश्री है वो मिला सकते हैं, या फिर आप बूरा मिला सकते हैं, या फिर जो मधुरस वाली शक्कर आती है काले रंग की वो आप इसके अंदर मिला सकते हैं। ये दूध दोस्तों रात को आपको ज़रूर से भी ज़रूर पीना है, आप निश्चित रूप से आपको जो है काफ़ी लाभ देगा। और एक चीज़, जो छुआरा है ना, इन छुआरों को दोस्तों सिर्फ और सिर्फ सर्दियों में इस्तेमाल किया जाता है, इनकी तासीर होती है गर्म, इसलिए कम मात्रा में इस्तेमाल किया जाता है, ज़्यादा ठूस ठूस के खाना ज़रूरी नहीं है। कर लगभग आपको 12 घंटे तक इसको मिट्टी के बर्तन में भिगो के रखना है, फिर आपको दो से तीन छुआरे खा लेने हैं गर्मियों में, लेकिन सर्दियों में ऐसा इस्तेमाल आप कर सकते हैं। बाकी गर्मियों में ना करें जब भी कोई दिक्कत नहीं, वही बादाम का रगड़े वाला जो दूध मैंने बनाया था वो दूध आप ले सकते हैं। और दोस्तों इस प्रकार से दूध पीजिए, जो दूध नहीं पीता है ना वो भी व्यक्ति दूध पिएगा। शाम को दूध जरूर पीजिए, इससे आपके शरीर में बल बढ़ेगा, निश्चित रूप से आपका बल बढ़ेगा। आप नियमित रूप से व्यायाम करें, ब्रह्मचर्य का पालन करें और आगे बढ़ते जाएं, मेरी यही इच्छा है। कोई समस्या हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, आप सभी को नमस्ते, जय श्री राम, जय रेवर्त। फिर मिलते हैं किसी वीडियो के साथ में।